नया मोटर व्हीकल एक्ट क्या लागू हुआ, लोगों की जेब का गणित ही बिगाड़ दिया है। लोग कहने लगे हैं कि इस मोटर काल से तो अच्छा घुड़सवारी वाला दौर था, कम से कम कोई चालान का झंझट तो नहीं था। अरे भैया, कितना चालान भरें, सौ दो सौ की बात हो तो भर भी दें, ये पच्चीस हजार, पचास हजार, साठ हजार कहां से लाएं? जरा आप ही बताइए, पंद्रह हजार की स्कूटी का तेईस हजार का चालान, पच्चीस हजार के सेकंड हैंड ऑटो का सैंतालीस हजार पांच सौ का चालान, एक ट्रैक्टर ने रेड लाइट जंप कर दी तो साठ हजार का चालान। अरे भाई आप ही बताइए कितना जायज है। एक बंदे ने तो पच्चीस हजार का चालान का नाम सुनते ही बाइक को आग लगा दी, बोला मोटरसाइकिल ही बीस हजार की है, पच्चीस हजार कहां से लाएं। सरकार इन नई नियमावली से क्रांतिकारी बदलाव लाना चाहती है। वो ट्रैफिक नियम को न्यूयॉर्क, न्यूजर्सी, लंदन और पेरिस की तरह करना चाहती है। मगर जनाब वहां की सड़कें भी तो देखिए, यहां तो पता ही नहीं गड्ढे में सड़क है या सड़क में गड्ढे। खैर छोड़िए, सरकार है कुछ भी कर सकती है। वहीं सबको लेकर राजनीति भी शुरू हो गई है। विपक्ष भी ऐसे मौकों की तलाश में रहता है तो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने देर नहीं लगाई और फट से यूपी की योगी सरकार को लपेटे में लेते हुए ट्वीट कर दिया और लिख दिया, हैशटैग ट्रैफिक टेररिज्म के साथ देश की गाड़ी सत्ता के नशे में चूर, बिना बेल्ट के वो नाबालिग चला रहे हैं जिन्हें अपना अहित करने का लाइसेंस जनता ने कभी दिया ही नहीं। सामाजिक सौहार्द को प्रदूषित करने वाले ऐसे कुचालकों के पास देश के आर्थिक भविष्य का कोई बीमा भी नहीं है। अब जनता इनका चालान काटेगी। अखिलेश यही नहीं रुके, अपनी ट्विटर रूपी कलम से यह भी लिख दिया कि बीजेपी लोकतंत्र में भय पैदा कर सत्ता में बने रहना चाहती है। समाज में दूरी पैदा करना और नफरत फैलाना ही उसका एजेंडा है। इन्हीं के बल पर वह अपनी सत्ता केंद्रित राजनीति करती है। इससे उन सभी को सावधान रहना चाहिए जो संविधान, लोकतंत्र, समाजवाद और धर्मनिरपेक्षता के प्रतिबद्ध हैं। समझ नहीं आता अखिलेश ये दुहाई किसे दे रहे हैं। विपक्ष है कहां? सब तो अपने अपने में लगे हैं, किसी को जनता की फिक्र है कहां? खैर छोड़िए। इससे पहले भी अखिलेश यादव ने यूपी में महंगी बिजली होने को लेकर ट्वीट किया था और लिखा था, एक तरफ घटती आय व मांग और बढ़ती लागत की वजह से देश की उत्पादकता दर लगातार नीचे आ रही है, वहीं प्रदेश में बिजली की दरें ऊपर जा रही हैं। कारोबारी व जनता सब त्रस्त हैं। उत्तर प्रदेश में निवेश की घोषणाएं भी थोती साबित हो रही हैं, क्योंकि इनके लिए कोई भी बैंक पैसा लगाने के लिए तैयार नहीं है। आपको बता दें कि 1 सितंबर से देश भर में नए मोटर व्हीकल नियम लागू हो गए हैं। इनके तहत ट्रैफिक नियमों के उल्लंघन पर 10 गुना तक ज्यादा जुर्माना देना होगा। इसी नियम से आज सब त्रस्त हैं। अखिलेश यादव भी इसी को लेकर निशाना साध रहे हैं, मगर सवाल सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों से है, क्योंकि आजादी के बाद से एक सच ये भी है कि चाहे सत्ता पक्ष हो या विपक्ष, सत्ता का सुख तो सबने भोगा है। फिर हालात क्यों नहीं बदले? क्या कोई इसका जवाब भी देगा?
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए news nasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ news nasha.